मोदी को पुतिन कर रहे थे ब्लैकमेल, पीएम ने सिखाया सबक। चोरी छुपे pakistan से प्यार, अब रूस पर पड़ेगा बहुत भारी। रूस की लाइफलाइन पेट्रोलियम पर भारत ने चलाया हंटर। अब रूस के दुश्मन देश की यात्रा पर रवाना हो रहे हैं मोदी। दोस्तों, इस वक्त चीन और रूस के बीच करीबी तो बढ़ ही रही थी। शंघाई सहयोग संगठन की बैठक में pakistan रूस के करीब आता दिखा था। इतना ही नहीं, pakistan रूस से रेलवे लाइन बिछाने के लिए भी तैयारी कर रहा है, जबकि रूस ठीक से जानता है कि pakistan और चीन भारत के सबसे बड़े दुश्मन हैं। कभी रूस के साथ भारत ने इस बात का करार किया था कि दोनों देश एक दूसरे के दुश्मन के खिलाफ कोई सैन्य सहयोग नहीं करेंगे। इस समझौते की भारत ने काफी कीमत भी चुकाई थी। अमेरिका ने भारत के खिलाफ pakistan को मजबूत बनाने की नीति अपनाई थी। भारत और रूस के बीच जब दोस्ती शुरू हुई थी तो इसे गवाह खुद पुतिन भी बने थे। लेकिन अब एक ऐसी खबर आई है जो दोनों दोस्तों की दोस्ती के बीच दरार पैदा कर सकती है, क्योंकि रूस ने भारत को भरोसे को तोड़ते हुए pakistan को पहली बार खतरनाक ड्रोन देने की गद्दारी कर दी है। एक तरफ तो उसने पीएम मोदी को अपने देश के सर्वोच्च सम्मान से नवाजा है, जबकि दूसरी तरफ उसने pakistan से दोस्ती बढ़ाने की कोशिश की है। इस खबर के बाद से पीएम मोदी खतरनाक एक्शन मोड में हैं और अपनी यूक्रेन यात्रा की डेट फिक्स कर दी है। वहीं पेट्रोल आयात पर भी कमी करने का फैसला करने जा रहे हैं। इससे रूस को बड़ा झटका लगने वाला है। तो इसके पीछे छुपे तमाम सीक्रेट्स के बारे में विस्तार से जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक देखिए। पीएम मोदी की बवाल रणनीति का जलवा देख आप हैरान रह जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले भारत की विदेश नीति के समर्थन में वीडियो को लाइक जरूर करें। अमेरिका को छोड़ रूस के पाले में जा रहा भिखारी pakistan. चीन ने भारत के खिलाफ गठजोड़ के लिए उठाया बड़ा कदम। रूस ने हथियार देकर कर दी गलती, यूक्रेन में मोदी करेंगे खेल। दोस्तों, रूस ने pakistan को अपने बेहद ताकतवर ड्रोन ये जानते हुए भी दिए हैं कि pakistan अपने हथियारों का इस्तेमाल केवल और केवल भारत के खिलाफ करता है। ये ड्रोन काफी ताकतवर है और निगरानी के अलावा ये हमला भी कर सकते हैं। इनकी क्या ताकत और क्षमता है इस बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले रूस pakistan के बीच चोरी छिपे चल रही जुगलबंदी के बारे में आपको बताना चाहेंगे। तो दोस्तों, इस वक्त चीन के खिलाफ अमेरिका को एक ताकतवर साथी की जरूरत है और इस मामले में pakistan किसी भी कीमत पर अमेरिका का साथ नहीं दे सकता है, क्योंकि वो चीन के कर्ज में इतना डूबा हुआ है कि उसकी आत्मा भी चीन के तालों में बंद है। इसी वजह से अमेरिका का झुकाव भारत की तरफ बढ़ गया है। वहीं भारत रूस की बहुत बड़ी ताकत है, क्योंकि भारत रूस से सबसे ज्यादा हथियार खरीदता है। वहीं वो इसके अलावा भी तमाम चीजें आयात करता है। अगर भारत रूस से अलग जाता है तो आर्थिक तौर पर रूस को बहुत बड़ा झटका लगेगा।
जिससे अमेरिका को बड़ा फायदा होगा। रूस पर अंकुश लगाने में तो उसे मदद मिलेगी ही, वहीं भारत के व्यापार में भी उसे हिस्सेदारी हासिल हो जाएगी। फाइटर जेट जैसे बड़े सौदे हासिल कर वो अपनी इकोनॉमी को मजबूत कर सकेगा। डोनाल्ड ट्रंप के वक्त से भारत अमेरिका बेहद करीब आ गए हैं। अमेरिका ने कई मामलों में भारत का पक्ष लिया है, जबकि बाकी दुनिया पर उसने सख्ती दिखाई है, चाहे वो ईरान के चाबहार का मामला हो या फिर रूस से एस फोर हंड्रेड खरीदने का मामला हो। ट्रंप से कह के ही मोदी ने pakistan को आईएमएफ की ग्रे लिस्ट में डलवाया था, जिसके बाद pakistan दाने दाने को मोहताज हो गया था और दोनों देशों के रिश्ते काफी खराब हो गए थे। वामपंथी बाइडेन ने आते ही ट्रंप की नीतियों के खिलाफ जाकर फिर से pakistan की मदद शुरू कर दी थी और हथियारों की मदद भी की थी, और अब pakistan आईएमएफ की ग्रे लिस्ट से भी बाहर आ चुका है और ब्लैकलिस्टेड होने से बच गया है। इसके लिए pakistan ने खुद अपने ज़मीर को बेचने का सौदा किया था। pakistan दुनिया भर में इस्लाम का सबसे बड़ा पैरोकार बना घूमता है। वो इस्लाम के नाम पर ही गल्फ देशों से मदद की गुहार लगाता है और इस्लाम के नाम पर ही भारत के मुसलमानों को भारत से गद्दारी के लिए उकसाने की कोशिश करता है। कश्मीर में आतंक फैलाता है, वहीं तमाम आतंकी संगठनों को संरक्षण देता है, लेकिन अपनी जरूरतों के लिए उसने अलकायदा चीफ अयमान अल जवाहिरी को पहले अपने ही देश में संरक्षण दिया और चुपचाप अमेरिका को इसकी खबर दे दी थी, जिसके बाद अमेरिका ने ड्रोन के जरिए हेल फायर मिसाइल से हमला करके उसके चिथड़े उड़ा दिए थे। इस घटना के बाद तालिबान pakistan के खिलाफ भड़क गया था, जबकि अमेरिका ने इसी के इनाम के तौर पर pakistan को मदद दी थी और आईएमएफ की ग्रे लिस्ट से बाहर करवाया था। लेकिन इतना कुछ करने के बाद भी pakistan अमेरिका से वो हासिल नहीं कर पा रहा है जो पहले उसे मिल रहा था, क्योंकि इस वक्त मोदी की मजबूत रणनीति की वजह से अमेरिका न चाहते हुए भी भारत के बेहद करीब है और लगातार भारत के साथ भयंकर जंगी अभ्यास कर रहा है। दुनिया में किसी भी देश से ज्यादा अमेरिका ने भारत के साथ युद्धाभ्यास किए हैं और इसके पीछे का मकसद चीन को यह एहसास कराना है कि उसका अंजाम क्या होने वाला है, जबकि अमेरिका के खतरे से बचने के लिए ही चीन रूस के करीब गया है और भारत के खिलाफ गठबंधन को मजबूत बनाने के लिए उसने ही pakistan को रूस के करीब किया है। और अब दोनों के बीच करीबी बढ़ रही है, जिससे भारत का माथा ठनका हुआ है और पीएम मोदी ने रूस का जवाब देने का मन बना लिया है और यूक्रेन की यात्रा फिक्स कर दी है। यूक्रेन जाकर रूस को बहुत बड़ा झटका देंगे पीएम मोदी। pakistan को दिए ड्रोन की चुकानी पड़ेगी भारी कीमत। रूस ने जो ड्रोन pakistan को दिए हैं, पाकिस्तानी सेना उनका इस्तेमाल भारत की जासूसी और घुसपैठ के लिए कर रहा है। रूस ने pakistan को सुपर कैम S two fifty drone दिए हैं। सुपर कैम एस टू फिफ्टी तकनीकी रूप से बेहद ताकतवर है। ये किसी भी मौसम में तीन घंटे तक उड़ान भर सकता है और हाई क्वालिटी की वीडियो भेज सकता है। इसका इस्तेमाल सुरक्षा, जासूसी, मैप बनाने और दुश्मन की निगरानी के लिए भी किया जा सकता है। रूसी सुपरकैम एस टू फिफ्टी को दुनिया के टॉप ड्रोन में से एक माना जाता है। खुद अमेरिका इसकी ताकत का लोहा मानता है। इसकी ऑपरेशनल परफॉर्मेंस, रिलायबिलिटी और दमखम जबरदस्त है। रूस ने यूक्रेन जंग में इनका भयंकर इस्तेमाल किया है। Supercam Drone के टोही और कैमिकेज दोनों वेरिएंट्स उपलब्ध हैं। रूस इन ड्रोन का ताबड़तोड़ प्रोडक्शन कर रहा है। इसे इसी बात से समझा जा सकता है कि उसने केवल पांच महीनों में तीस हजार वर्ग मीटर में फैली एक नई मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को तैयार किया है। Supercam Drone युद्ध के मैदान गेम चेंजर हैं। खासकर जब होवित्जर के साथ मिलकर इसका इस्तेमाल किया जाता है तो ये बेहद घातक हो जाता है। यूक्रेन युद्ध में रूसी ऑपरेटर इसकी मदद से यूक्रेनी फायरिंग पोजीशन और फील्ड डिपो का आसानी से पता लगाकर उन्हें बेअसर कर रहे हैं। इससे ये समझा जा सकता है कि ये हथियार भारत के खिलाफ कितना खतरा पैदा कर सकता है। इसी वजह से पीएम मोदी ने रूस को झटका देने का मन बनाया है और वो यूक्रेन जाकर गेम पलटने वाले हैं। पश्चिम पहले से ही ये चाहता है कि भारत रूस के खिलाफ हो जाए और यूक्रेन का समर्थन करे। इसी वजह से पीएम मोदी को जी सेवन और उसके बाद यूक्रेन शांति समझौते के लिए न्योता दिया गया था। जी सेवन मीटिंग में पीएम शामिल हुए थे। वहीं यूक्रेन शांति समिट में भारत के डिप्लोमेट्स को भेजा गया था। जेलेंस्की ने जी सेवन मीटिंग के वक्त ही पीएम मोदी को यूक्रेन आने का न्योता दिया था और अब पीएम मोदी जल्द ही यूक्रेन जाने वाले हैं, जिससे रूस को अपने उस समझौते को तोड़ने की कीमत चुकानी पड़ सकती है जो उसने 9 अगस्त 1971 में भारत के साथ की थी, जिसके गवाह खुद तब पुतिन बने थे। इसके तहत भारत ने रूस के साथ 20 वर्षीय सहयोग संधि पर हस्ताक्षर किए थे। इसमें दोनों देशों की संप्रभुता के प्रति सम्मान और एक दूसरे के हितों का ध्यान रखना, अच्छा पड़ोसी बनना और शांतिपूर्ण सहयोग कायम करना शामिल था। उन्नीस सौ तिरानवे में रूस और भारत ने शांति, मैत्री और सहयोग की नई संधि की, लेकिन उसका आधार भी इन्हीं बुनियादी सिद्धांतों पर बनाया गया था। भारत और रूस के बीच दोस्ती का सबसे बड़ा बेस यही 1971 की मैत्री संधि है, लेकिन रूस ने pakistan को ड्रोन देकर इसे झटका दिया है, जिसके खिलाफ भारत यूक्रेन के पक्ष में कोई कदम तो उठा ही सकता है, जबकि तेल आयात में भी कमी कर सकता है, जिससे मॉस्को को बड़ा झटका लगेगा। तो दोस्तों, रूस की इस हरकत और भारत के एक्शन प्लान पर आपका क्या विचार है, कमेंट करके जरूर बताएं।